विद्यार्थियों, आपको किरातार्जुनीयम पढ़ा रही थी और मैंने बता दिया कि किस प्रकार दुर्योधन साम दान दंड का प्रयोग कर रहा है और उसके धन ऐश्वर्य का वर्णन हो गया, उसकी सेना का वर्णन हो गया। अब आगे इसमें आप देखिए कि कवि बताते हैं कि मतलब दुर्योधन सशंकित है कि वह पांडवों की यानी युधिष्ठिर पक्ष की बराबरी नहीं कर सकता है। इससे पूर्ववर्ती श्लोक में कवि ने दुर्योधन की सम की महत्ता, विशेषता का, उसके धन संपत्ति ऐश्वर्य सबका वर्णन किया है। तो कह रहे हैं प्रलीन भूपालमपि स्थ स्थिरायति प्रशासाद वारिधि मंडलम भुवः स चिन्त्यत एव भिस्वदेश्यति रहो दुरंता बलवद विरोधिता। सह वह दुर्योधन, प्रलीन भूपालम, प्रलीन यानी जो विनष्ट हो गए हैं, नष्ट हो गए हैं, समाप्त हो गए हैं, हैं भूपाल यानी राजा, तो अपने जो दुर्योधन के शत्रुभूत राजा वो क्या हो गए हैं, विनष्ट हो गए हैं, नष्ट हो गए हैं। तो शत्रुभूत राजाओं से क्या है, रहित। स्थिरायति स्थिर है, निश्चित है भविष्य जिसमें, यानी निश्चित भविष्य वाले। आवाराधि समुद्र पर्यंत, भुवः मंडलम समुद्र पर्यंत भूमंडल का प्रशासनात् शासन करता हुआ भी। त्वत ऐश्यति, त्वत यानी युधिष्ठिर से, आपसे, ऐश्यति उत्पन्न होने वाली, आने वाली, भियः भय के कारणों विपत्तियों को चिंत्यति एवं क्या है, सोचता ही रहता है, वह चिंतित ही रहता है। अहो आश्चर्य है, बलवद विरोधिता दुरंता, बलवद यानी बलवानों के साथ विरोधिता विरोध, बलवानों के साथ विरोध करने का परिणाम क्या होता है, दुरंता दुखमय परिणाम देने वाला होता है। अहो दुरंता बलवद विरोधिता, यह सूक्ति है। आपके प्रश्न पत्र में सूक्तियों की भी व्याख्या पूछी जाती है, तो सूक्तियों की व्याख्या भी पूछी जाती है, उसमें भी आपको पूरे श्लोक को ही की व्याख्या सप्रसंग करनी होती है। तो कहते हैं सह वह दुर्योधन प्रलीन भूपालन यानी जिसके सभी शत्रुभूत राजा क्या हो गए, नष्ट हो गए हैं। तो शत्रुभूत राजाओं से रहित स्थिरायति स्थिर।
यानी निश्चित भविष्य वाले आवारा आवारिधि भुव मंडलम प्रशासात। आवारिधि यानी समुद्र पर्यंत भुवमंडलम भूमंडल का शासन करता हुआ भी, भूमंडल यानी पृथ्वी मंडल का शासन करता हुआ भी सह वह दुर्योधन त्वत एष्यति भियः चिंतयति। त्वत यानी युधिष्ठिर से, आपसे, एष्यति आने वाले, उत्पन्न होने वाली भियः भय के कारणों से, कारणों विपत्तियों को की चिंतयति चिंता करता रहता है। आपसे आने वाले भय के कारणों की, विपत्तियों की क्या करता है? चिंता करता रहता है। दुर्योधन को ये भली भांति पता है कि पांडव पक्ष हमसे बहुत ही बलवान है, इसलिए वो क्या है? पांडवों से भयभीत है। अहो आश्चर्य है, बलवद विरोधिता, बलवद विरोधिता बलवानों के साथ विरोध करने का परिणाम दुरंता क्या होता है? दुख देने वाला होता है। बलवानों के साथ विरोध करने का परिणाम दुखमय होता है। मैंने पहले बताया कि पूर्ववर्ती श्लोक में महाकवि ने दुर्योधन के ऐश्वर्य, वैभव, समृद्धि का वर्णन किया है। अब गुप्तचर इस श्लोक में क्या बता रहा है कि सब कुछ होते हुए दुर्योधन हर दृष्टि से अपने को बहुत ही शक्तिशाली, सुसंपन्न समझ रहा है, किंतु आप लोग दुर्योधन, लेकिन उसको ये, वो आप लोगों की बराबरी नहीं कर सकता है, वह आप लोगों की अपेक्षा अधिक बलशाली है, लेकिन फिर भी वो आपसे हमेशा भयभीत रहता है। इससे क्या सूचित हो रहा है? पांडव पक्ष का बलशाली होना सूचित हो रहा है। गुप्तचर कहना चाहता है पांडवों से कि आप अपने बल को पहचानें, निराशा की कोई बात नहीं है। दुर्योधन को पराजित करने का उद्योग आपको यथा समय अवश्य करना चाहिए। सामान्य का विशेष से समर्थन होने के कारण अर्थांतर न्यास अलंकार है। आगे का श्लोक देखिए, आगे का श्लोक है तदाशु कर्तुं त्वयि जिह्मम् उद्यते विधीयतां तत्र विधेयम् उत्तरं परप्रणीतानि वचांसि चिन्वतां प्रवृत्तिसारा खलु मादृशां गिरः। इसमें भी जो प्रवृत्ति सारा खलु मादृशम गिरः यह लाइन सूक्ति है।
अब इसमें क्या बता रहा है गुप्तचर? अपनी मर्यादा को भली भांति जानता है कि वो अपनी मर्यादा का उल्लंघन नहीं कर सकता है गुप्तचर। गुप्तचर का काम तो क्या है? शत्रु पक्ष का जो यथार्थ समाचार है उसे बता देना चाहिए। और गुप्तचर का काम है वो राजा को यह बताए कि उन्हें क्या करना चाहिए। अब युधिष्ठिर को क्या करना चाहिए, यह निर्णय युधिष्ठिर का स्वयं का कर्तव्य है। तत् इसलिए त्वयि जिह्मम कर्तुम, तुम्हारे यानी युधिष्ठिर के विषय में, जिह्मम यानी कपट, कर्तुम उद्यते करने के लिए उद्यत, तत्र उस दुर्योधन के विषय में विधेयम, इसलिए तुम्हारे प्रति कपट करने में तत्पर अर्थात तुम्हारा विनाश करने में लगे हुए उस दुर्योधन के प्रति क्या कह रहा है गुप्तचर, आप समुचित प्रतिकार कीजिए। तत्र यानी उस दुर्योधन के विषय में विधेयम उचित उत्तरम आशु विधेयताम, उचित प्रतिक्रिया उचित प्रतिकार आशु यानी शीघ्र ही कीजिए। पर प्रणीतानि दूसरों के द्वारा कहे गए वचांसी वचनों को कथनों को चिंतवाम संचय करने वाले, चिंततवाम यानी संचित करने वाले, इकट्ठा करने वाले, मादृशाम मुझ जैसे गुप्तचरों की गिरह यानी वाणी, प्रवृत्ति सारा खलु। प्रवृत्ति सारा खलु का अर्थ है कि सार ही है तत्व जिसमें ऐसी, यानी दूसरों के द्वारा कहे गए वचनों को संचित करने वाले मुझ जैसे गुप्तचरों की वाणी तो समाचार देने तक ही, प्रवृत्ति सारा यानी समाचार देने तक ही सीमित होती है। केवल हमारा काम क्या है, समाचार देना है। अब आगे क्या करना है यह आप निश्चय करें। तो कह रहे हैं तत् त्वयि जिह्मम कर्तुम, इसलिए त्वयि तुम्हारे युधिष्ठिर के विषय में तुम्हारे प्रति जिह्मम कर्तुम उद्यते कपट करने में तत्पर, कपट करने में लगे हुए, तत्र विधेयम उत्तरम आशु, तत्र यानी उस दुर्योधन के विषय में उचित उत्तरम आशु विधेयताम, उचित प्रतिक्रिया उचित प्रतिकार शीघ्र ही कीजिए।
पर प्रेरितानी दूसरों के द्वारा कहे गए वचांसी वचनों को, कथनों को चिंतवताम संचित करने वाले या एकत्रित करने वाले मादृशाम मुझ जैसे गुप्तचरों की गिरह यानी वाणी तो प्रवृत्ति सारा खलु, केवल समाचार देने तक ही सीमित होती है। अब आगे आपको क्या करना है इस विषय में आप स्वयं ही चिंतन करिए। अब अगले दिन आगे का श्लोक पढ़ाएँगे। इसमें भी सामान्य का विशेष से कथन होने से अर्थांतर न्यास अलंकार है।